बिना पुनरावृत्ति किए दिए हुए अंक से हमें चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याएँ बनाना है। आ, ये कैसे करते हैं ये अभी हम सीखेंगे। दो उदाहरण लेते हैं। पहला उदाहरण है, हमारे पास चार अंक है, एक, तीन, चार और सात। इससे हमें चार अंकों की सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्याएँ बनानी है। तो बहुत ही आसान है। सबसे बड़ी संख्या के लिए हम क्या करते हैं, इन अंकों को अवरोही क्रम में हम सजाते हैं। अवरोही क्रम अर्थात सबसे बड़ा सबसे पहले, उसके बाद उससे छोटा, उसके बाद उसके छोटा, उसके बाद उससे छोटा। तो हम इसे इन अंकों को अवरोही क्रम में सजाते हैं। इन अंकों को हमने सजा दिया सात, चार, तीन, एक, अर्थात सात हजार चार सौ इकतीस। तो इन चारों अंकों से बनने वाली सबसे बड़ी संख्या हमारी हो गई सात हजार चार सौ इकतीस। अब सबसे छोटी संख्या, तो बिल्कुल सही आप समझ रहे हैं, इसे हम आरोही क्रम में इन अंकों को सजाएँगे। सबसे छोटी सबसे पहले वन, एक, तीन, चार और सात, अर्थात एक हजार तीन सौ सैतालीस। तो ये इन चार अंकों से एक, तीन, चार और सात से हमने बनाई सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या। एक और उदाहरण लेते हैं, शून्य, तीन, पांच, आठ। इससे हम बनाएँगे सबसे बड़ी संख्या। तो जैसे पहले वाले उदाहरण में हमने किया था, अंकों को अवरोही क्रम में सजाया था, तो यहां भी वही करते हैं। एक, आठ, पांच, तीन और शून्य, अर्थात आठ हजार पांच सौ तीस। ये इन चार अंकों से बनने वाली सबसे बड़ी संख्या है। अब सबसे छोटी संख्या, फिर पहले की तरह हम इसे आरोही क्रम में सजाते हैं। शून्य, तीन, पांच, आठ। अरे रे, लेकिन ये क्या, क्या ये चार अंक की संख्या बनी? नहीं, ये तो तीन अंक की संख्या है। शुरू में शून्य होने के कारण हम इसे तीन अंक की संख्या मानेंगे, लेकिन हमें तो चार अंक की संख्या बनानी है ना, तो थोड़ा सा इसमें परिवर्तन करेंगे। ये जीरो को हम यहां लाएँगे और तीन को यहां, इनका स्थान बदल देंगे। तो इसका, इनका स्थान हम बदल देते हैं।
तो ये हो गई तीन शून्य पाँच आठ, अर्थात तीन हज़ार अंठावन। तो आपने देखा जब सबसे छोटी संख्या हम लिखते हैं तो आरोही क्रम में अवश्य सजाते हैं, लेकिन अगर शुरू में शून्य आ जाता है तो शुरू में उसे शून्य नहीं लिखते हैं, क्योंकि उससे वो तीन अंक की संख्या बन जाती है। अब प्रैक्टिस के लिए मैं इन प्रश्नों को देता हूँ, इसे आप बनाएँगे।